नमस्कार मेरा नाम अभी शेक्तिर पाट्री है और दी लोग्दूद के इंटर्व्यू सिरीज में आज हमारे साथ अपनी किताब सियासी मुस्लिम पॉलिटिकल अस्टोरी ऑफ क्या इसलां मीं इंडिया पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोफेसर इलाल अमेज जी जुड़े हैं प्रॉफेसर हिलाल अमेज़ जिक विश्uchen में इतना कहा जा सकता है कि प्रोफेसर दिलाल एमद वर्तमान में, असिस्टेंट प्रोफेसर सेंटर पोर स्टडीज आफ डेवलोप्मेंट सोसाइटीज, एसोचेट एडिटर साउथेश्यन स्टडीज, और सदस्य हैं वर्तमान में संपादक मंदल, प्रतिमान, समय, समाज, संस्कृते. प्रोफेसर एमद ने अभी तक, प्रोफेसर एमद की प्रमो किताबों के नाम है, मुस्लिम्स, पॉलिटिकल डिस्कोर्स इन पोस्ट कोलोनियल इंडिया, मॉनुमेंट्स, मेमरी, कंटेस्टेशन, डिमोक्रिटिक अकुमेंडेशन, माइनॉरिटिस इन कंटेंप्रेरी इंडिया, सर की बूसरी किताब है, और सर की तीसरी किताब जिस पर आज हम बात करेंगे, आज जो विमर्ष्टे केंडर पे रहेगी, उसका नाम है सियासी मुस्लिम्स, A Story of Political Islam in India, नमस्कार सर, आपका फिर से एक बार स्वागत है, सर सबसे पहला प्रेशन जो मैं आपसे करना चाहूँगा, एक विध्यारती के तौर पर आपकी किताब आई, यह पेंगुविं लिक्टिंग फब्लिशर से, अप्रेल 2019 में आपकी किताब आती है, और मई 2019 में इस देश में लोकसभा चुनाव होता है, और उसमें पार्टि फिर से दूसरी बार बहुमत के साथ सब्सक्राइब आती है, किताब का नाम सियासी मुस्लिम ही क्यों है, कोई खास वजय है किताब का नाम सियासी मुस्लिम रखने का या यह कारण वो है कि जो वाटसेप मेसेज़ेस में आते हैं एक धर विशेष के खिलाब यह दिखाया जाता है कि इस देश को खत्रा है इन लोगों से यह लोग इखठा होकर वोड करते हैं क्या यह सब आपके मन मे में बंधसाप जिसके तहत आप में इस किताब का नाम सियासी मुस्लिम रखने के तो खारण को खारण को थे दोनों ही कारंड वो किताब की जो मिका में पशच्ट कर लग गये हैं कि पहला कारण तो यह था कि पहले मैं यह इसक्ष्ट कर दूआ किके मेरी रूची स्राण जै क्या बात कैसे कही जाती है, मैं इसका जहता है। और इस पूरी परक्रिया पे अध्यान के बाद, जो मुझे लगता है कि महातून बादी है, तो हम यह ना सोचें कि हम जिन जिन आप्तायों पर रिसर्च कर रहें जिन पारईना मों बताने की कोशिश कर रहें, हम उन आप्तायों प्रतिनी दी बलकि हम एक, मुझे कहना तो पुजिशन है वो लेनी जाए है यह थोड़ा सा मुश्किल काम है यह नहीं कहा रखी जा सकती है क्योंकि हम सभी कही न कहीं किसी परिवेश में से आते हैं हमारी अपनी रायनेतिक समयधारी होती है लेकिन उस रायनेतिक समयधारी को सपष्ट करना मुझे लगता है कि कि यह सियासी शद जो दें यह उड़ू अर्दू अर्दू फार्सी अच्छिव एपर लेकि अवार्ट अपर हिंदुस्तानी में भी अटपर इस तरहा है लिकिन क्या जिस समुधाय को पर्री बात वह कोई मुसल्मान समुधाय था नहीं पर अभीवन अखर के लिए अटर् तो इतनी विविजिता होने के बावजूद भी जब हमारा रायनेतिक विमर्ष हिंदु बना मुस्मिम पर सिखता है तो यह ज़रूरी है कि जिस नप्ट मुस्मिम को स्राजनिक विमर्ष में मुस्मिम लगा जा रहा है उसका वो किस विशेषण से संभोड़ित यह और वो सियासी कैसे सियासी है एक अर्थ में सियासी इसलिए जो लोग अपने हापको हिंदुकुआ के विरोज से जो अपनी पात को कहने की पुशिश करते हैं उनकी लिए मुसल्मान एक रूपता बड़ी जरूरी है और उनको ऐसा लगता है कि जो मुसल्मान हो तरसल तरसल सारे ए कि जो सबसे बड़ा इस देश में परिवाइटन आया है कि वारा तेरा साने मैं साथ साल लेहीं कहता हूं हुआ जो परिवटर देरा कांध। तो वो एक परिवेश है जिसको तुकती देखा है एक आसरह की रही नहीं तो इसलिए जो लोग जो हिंदुत्पुर्व इमर्ष के लिए भी मुस्मिम एक रुपता बहुत जरूरी और ना केवल एक रुपता की ज़रूरत है बल्कि ये भी बताना जरूरी है कि हंदु तब होगी जब मुस्मिन एक रुपता इस्थाफिए तो यानि जो लोग मुसल्मानों की सियासत इस नजर से देख रहे हैं कि उनको एक मजभी अपसंखक समुधाय का दबजा देकर उनके रिक रखापी देखर और उनको एक प्रतीक बना कर अपने अपने रायनेतिक संगधन के इसके उनको खिए मानना झाड़ा है कि दरसल मुसल्मान वो रायनितिक परक्रियाओं की हर बात को अच्छी तखा जाते हैं तो इस्टैजीक है उनके रननीति और और रननीति के तहता रायनिति में फागेजारी उतकर देख देखा एक बुझे ये फीजिए दोनों में ए जो आज ये कह रहे हैं कि इस देश में सभी दोनों के लिए मुसल्मान का जो तर्थी वो प्रहत सियासी है तो मुझे लगा कि इस विमर्ष को अगर सही तरीके से पेश किया जाए यह जरूरी होगा यह शब सियासी मुसल्मान के सब्सक्राइब प्रफेसर एक पायत जो किताब पढ़ते हैं मुझे समझ है और जो मेरे लिए आश्चे रजन है कि प्रफेसर रामचंद गुहा जिस तरीके से जो स्टेडियो टाइपिंग की समस्या है स्टेडियो टाइप कर दिया गया पर एक समाज को वो अगर एक राजनेतिक पार्टी य तो नो बात पता नहीं लेकिन अगर प्रफेसर रामचंद गुहां है या कोई और है जो निब्रल धड़े से आते हैं और जिने इंपिशों पर पता है लेकिन एक स्टेडियो टाइप इमेज क्रियेट कैसे हुई पहली बात दूसरी बात यह स्टेडियो टाइप इमेज क्र प्रफेसर के अगर जबाब आप तो दे क्रिशों कि पहली बात तो यह जिसको हम अभी मेन हाली में पर नेशनल आर्काइब पर जो नेश्यानल विस्टा गायं तो प्रोजेक्ट नेश्या में कि अईक पर एदें एक लेकश गया आप और लेक कीशोंडियों? बहुत सीधा सा है, वह यह है कि जिस हिंदुटवा प्रोजेक्ट को हम लेख रहे हैं, तो वो हिंदुटवा प्रोजेक्ट इतिहास को कैसे देख आ है, और ऐसा क्यों होता है, कि जब भी मोदी जी या कोई भाजपा नेता, इतिहास के बारे में कोई गलत किपण ही करते हैं, जब कि जो लोग प्रो हिंदुट्वा इतिहास लिख रहे हैं, वो लोग वो बराबर ये कहते हैं कि हमें अब्जेक्टिव होना चाहिए, अब चाहे हो संजीर सान्याल हो, चाहे हो शेतन भगत हो, चाहे हो आलोग अला हो, ये सब लोग तब क्यो चुप रहते हैं, जब मोदी कहते हैं कि वोने बंग्रदेश की लडाई में हिस्ता लिया था, बंग्रदेश की अधादी के समय में वो जेड़ भी वहे थे, ये लोग तब क्यो रहते हैं, जब ये कहां जाता है कि सिकंदर और खुरस की लडाई जो विहार में थी, तो ये सारी जमेदारी के साथ, अगर इसे के साथ में एक और एक्जांपल जोड़ना चाहूँगा, कि प्रधान मंतरी विदर की रैली से कहते हैं कि क्या कोई कॉई कांग्रेसी निता भागत सिंग्स मिला है, अगर इसे भी इस परिवेश में लिया जाए, भागत सिंग के साथ, तो ये ऐसे सेकड़ों उधारण हैं, जबकि इतिहास को इतिहास के बारे में कुरी टिपणी की जाती है, और उस टिपणी पर जो लोग हमें इतिहास का ज्यान देते हैं, जो ये कहते हैं कि भारत का इतिहास परो टिक तरीचे से नहीं लिखा गया है, वो और जो हमेशा कहते हैं, जो हमेशा कहते हैं कि हमें साइंटिफिक हिस्ट्री लिगी उस समय में इनका विज्ञान कहां चला जाता है तो यह सवाल मैंने उठाते हुए यह जो मेरा जुसा जवाब का वो यह ता है कि तरहसल जो हिंदुपकी राजनीदी में इसमें कि आप इमोशन बेस्ट इस्ट्री या भावनात्म किदास के ब वो क्या करते हैं कि वो उस समय तो चुप रहते हैं जब भावनात्मत बाते होती हैं लेकिन जब तरह से वो अपने आप टिकने पैटे हैं तो कहते हैं कि हमारा जो इतिहास है वो वे क्यानिक और इस तरह क्या होता है कि उनकी चुपी और भावनात्मत इतिहास की बात करने वाली जो राइपनीतिक है दोनों एकसाद चलते हैं और हिंदुत्वा प्रोजेक्ट का इतिहास का खेल चलता है अब इसका जवाब जो तथाकथित हमारे लिबरल दोस्त हैं वो कैसे देते हैं उनकी नजर में उनको ऐसा लगता है कि जो वाबा नहरू है उनका मेथट नहीं है उनके पास हर चीज का जवाब है इसलिए जब भी मोदी जी ये कहते हैं कि नए भारत के निर्मान वगएरा तो इसका तोड़ो सतर साल पहले के किसी विचार से करना चाहते हैं ये बात भूलते हुए कि नहरू के भारत के विचार को सबसे पहले चुनाओती इंजरा गांधी ने सतर के दशक में दे दी ती जब उन्होंने का ये राइनीती हम यहां नहीं है और 1991 में पूरी तरह से नहरू का विचार चिन्द भिन्द कर दिया गया तो जो आज का भारत का विचार है जिसको के नए भारत के सूगर कोटिंग म पैदा किया जा रहा है और असल वो तो 1991 के बाद के बाद के आतिया से नहरू का कोई ले ना दे है अब अगर आप ये बात कहते हैं तो फिर मेरे लेक पर जो प्रस्करिया हुई उसमें लोगों जो हमारे निबरल दोस्ते उनकी रूची इस बात में ज्यादा थी के नहरू क जो इसलिए बता रहा हुँ ये तहानी आपके पहले तवाल की और वो पहला सवाल ये है कि जो मुसल्मानों के बारे में स्टीयोटाइब जो उनके बारे में रूरीगत बाते बाते एक दिन में पैदा नहीं हुई उनकों पैदा करने में ये मेरे कई लेक हैं जो प्रिट इ मुसल्मान रादर्श मुसल्मानों की रादर्श मुसल्मानों की और एक पहचान है कि वो हमेशा अपनी जो अल्प संक्र पहचान है उसको लेकर चले दूसरी बात ये कि वो जब भी अपने आपको प्रोग्रेसिव कहे तो वो इस तरह से अपने आपको प्रगतिशील कहे कि वो ये कहे कि मैं अलग हूँ लेकिन मेरा पूरा समुदाय जो है पिछला हुआ है वो यह कहे, कि मैं तो अधुनिक हो गया, लेकिन मेरा समुदाय पिछला हुआ है, इसलिए मुझे राज्य की मदद चाहिए अपने समुदाय को आगे करने के तो मुस्लिम जो समाज है, उसकी ऐसी पिक्टर हमने पेंट कर दी, एक ऐसा चितर हमारे सामने है, जिसमें हम यह मान उसमें उस पूरी बहस में मुझसे भी कहा गया था कि मैं भी भागी हुए, लेकि मुझे लेगा कि मैं किसके खिलाप और किसके समर्थन में लिपना, मुझे उसमें एक लेक बहुत पसंद आया था, सुहस पश्चिकराणा, पिकि हम यह कहना कि पूरे मुस्विम समुदाय यह एक सही है, हम बात कर रहे हैं अठाना करोड लोगों की और हम यह कैसे मालें कि आधुनिख्ता कहता हैं, जिसको हम भारत के आधुनिक्ता कहता हैं, बहुत सारी चीज़ें, उसका असल इन इन समुदायों उन पर नहीं पड़ा होगा, तो हर एक समुदाय अपनी आधुन इसलिए जिसको हम मुसल्मानों के प्रती ये बात कहने की कोशिश कर रहे हैं कि कुछ स्टेरोटाइब्स हैं वो एक दिन में नहीं बने और वो जो पहिचान है उसकी परक्रिया है जिसको की हर एक टाइनितिक प्रड़े ने अपनी तहां से परिवाश्ट और क्या इसी स्टेर विश्ट ins library wireless Oh my God already उन्हें हिंगो के साथ ही साथ उन्हें हिंडूों के अंदरिक जो मैजौरिती ना मांओरिटी उसे इतुम्हीं depends यह बहुत अब यह प्षड़य और चाइने कि इसलाम खत्रे में लेकिन ऐसे देश में जहां सव परोरती आबादी हिंदुों की हो, वहां ये कहना कि हिंदु भी खत्रे में क्या ये उसी स्टेडियो टाइपिंग का असर है, उसी मैंने कर्चुरिंग का हिस्सा माना जाना चाहिए? मुझे ऐसा लगता है कि ये एक बार फिर जो आप सवाल पूछ रहे हैं वो हमको कहीं और लेकर चला जाएगा, इसलिए इस सवाल की डिरेक्शन को हमें फोड़ा बदना पाएगा, जैसे मैंने शुरू में ये कहा कि हमें ये पता होना चाहिए कि हम विमर्श का अध्यान कर र इसको हमें तोड़ा अलग नदरिये से लिखना चाहिए कि इसका फाइदा कैसे ये भै क्यों दिखाया जा रहा है इस भै को दिखाने का कारण क्या है वो मेरे लिए ज्यादा बड़ा सवाल ये ऐसा होता है एक गालिब का मैं आपको एक बहुत अच्छा सा धारण देना चा गालिब ने एक कहा कि आप मुझे दुरभात्य से वो बाते बताते हैं जो मुझे पता होती है आप मुझे वो बताएं जो मुझे पता नहीं है मेरा काम जो है एक जहता एक रिसर्चर की तोर्टे वो ये है कि मैं वो बाते बताऊं जो लोगं को पता नहीं है या जिनके ओपर काम बात हो है ना तो अब हिंदू बना मुस्विल्ब का डर जो है वह कैसी बात है जो हम सब को बता है रोज रात को नौ बजे हम टीवी पर देख लेते हैं कि कि कैसे शुरू हुआ और पहां से शुरू हो रेज 2 इसका कोई संबन्ध टेश की आर्ग्व तरकार की जिश्कृयता से है या नहीं है यह बड़ा सवाज और जिस हिंदू और ए सबास चूए और पर जो बात आपको कैसे देखता है वह यह कहता है कि मेरा काम कॉंपीटिंग इंट्रेस्ट जो अलग अलग जो रड़ाईयां है इनको सुल जाने का है यह काम आपकी जिंदगी बदलने का नहीं है और यह बात जो है वो मीठे तौर पर मन्हान सिंग जी की सरकार कहा करती थी कड़वे तौर पर अरेदर मोधी की सरकार के तो मुझे ऐसा लगता है कि यह जो बड़े सवाल है क्या हम यह कह रहे हैं कि जो 1902,000 वाला जशक था उस समय में इस देश के कॉर्पोरेट को कोई फायदा नहीं हो रहा है कि कॉर्पोरेट बनाम राहिनीती का जो खेल आज कॉंगरेस केल रही है वो सिर्फ मुदी जी के आने के बाद लेकिन इसका फायदा प्लिटिकल क्लास को भी होगा और यही वज़ा है कि आज इस तरह से एक जमाने में एक आजाता था कि मुसलमान को मत छेड़ो यह वोट नहीं देखा आज इस इतनी हिंदू के साथ नहीं है कि हिंदू की बात ना करो अरे आपके केरल में कमनिस्टों क लेकिन नीचे की प्रक्रियां या उसके पीशे की जो राइनीती है उसके उपर हम ना तो बात करते हैं ना हम बात करना चाहते हैं अगले प्रश्म की तरह बढ़ते हैं सर आप अपनी किताब में उल्लेक करते हैं कि 11 माई 1958 को AICC के ओपन सेशन में नहरू कहते हैं क्या भारत में जो आज के परिपेक्ष में दिखा जाए तो क्या यह वही हो रहा है या इससे 2014 से पहले के वर्श में देखा या आप इसे प्ड़ा आंगे ले जाते हैं हम 2008 या 2009 की तरफ जाए या उससे भी पहले प्राव जाते हैं जब सच्चर कमिटी की रिपोर्ट आती है तो क्या यह वैसा ही हो रहा था मैजॉरिटी कॉमिलिजम को नैस्नलिजम समझ दिया जा रहा था या अभी कुछ हाल चाल बदले हैं होता है कि अगर बातु को का जवाब जवारलल नहरूप से अगर हम आगे तो हम नहरूप इसा तर नहरूप मैं एसा थाथ हैंगे यह थाद भी अपने हाँ सुने जाहिए और जो जो इफास परिपेशगा किसमें नहरूप ने वह बात करी दिया और वह यह था कि वो यह था सब्सक्र ग्राश्ट लोगस्ट थे शारथे सांपरदय का राश्रवाक को वो इस वार अवेदों के लिए एक बाट, जो है यह यह जो है एिदूओराथ लिए नेहिए नेहीं में उनिसको अझावन में कई सवरू थे जिखिने हो पिन इसके पुछ सब्सक्तर के दिख लेखन की डोगसबकाव और उराथिन के बीच के बीच में नवासि के भी दूख्टा नवाटिव Warisim तो यह है कि तेह देना कि वो जो इन वर्ष्यवानी नहरू ने अठावन में कि वो तो हजार चौदा के बाद चरिकरार्थ होगी यह खलत होगी क्यूंकि जो विंदू कामकरदाइकिता है उसके कही सारे स्वरूप हम लेखते चले आ रहे हैं और वो कही सारे स्वरूप इरे इस समय में जो राज्वाज है उसका अपने विशिच करूप और इस विशिच वबात ही है कि इस विशिच करूप का अठावन के चश्मे से देखना चाहते हैं यही मैं इस किताब में करने की कोशिश करता जैसे कि किसी मुसल्मान को पकड़कर उसको यह कहा जाए कि तू ग किसी छोटी सी जगा पर कोई मजजित पूर दी जाए कि यह कैसे एक खास तहां का यह सांपड़ाइकता है यह राष्टवादी सांपड़ाइकता है लिग इसका सुरूप अलग है कैसे अलग है यह जार स्थरों पर टांग एग पहला इससर यह जहाँ पर कि आप चोटा सा वाइलेंस करता है इंसा का सुरूप के वो सीमित है यह बड़े सांपड़ाइक दंग वाली बात नहीं है आपने पहला स्थर आपका यह है कि आपने पूटे इस तर पर एक काम कर लिया एक आदमी मारा एक मुसल्मान मारा उसका दूसरा जो सर है वो सर वो है जब की आपका दो चुटभाया नेता है वो चुटभाया नेता यह बयान देना शुरू करता है कि अर अज ही एक के वालेंसी वाला चीन ब्ल्मान संक यह जब नहीं पे ऊप का सहुआ जिसने मारा था उसके घर पर जोम हब edge out अब ये तो दूसरा इस्तर हो तीसरा इस्तर विमर्श का है रात नौ बजे जब प्राइम टाइम होता है रात नौ बजे तो ये बात कि आफिर गलती कहीने कहीं उसकी होगी गाएं का गोश्ट लेकर जाना है ठीक है और चौता इससर होता है एक बहुत ही दिल्चस्प पी का इस पर और बात होनी चाहिए थी लेकिन हम इस पर बात नहीं करेंगे अमें तो नहरों पर जाना है देखिए जब तक आप वही में भार-बार कहने की बूशिश करता है अब जैसी पूरा जो नया आइडिया है जो नया भारत कहा जा रहा है ठीक है इस किताब के छपने के ब तकरेबन पांच-छे लेक लंबे मैं इस विशे पर लिख तो नहीं चीज है इस लिए उस पर कोई नई बात करने की रूची किसी में नहीं है क्योंकि आप हम कि समाज में रह रहा है वो समाज है रेडी टू यूज वेस्टिन सैंड रेडी टू यूज आप मेरे पास लगे वायत जो है वह हमने छोड़ दे और सारा का सारा जो ठीक रहा है वह अपने विरोधी परमंड देना चाहते हैं और जवाब हम तूंड़ना चाहते हैं हम बेटकर नहरुगांदी के साथ है कैसे हो तो इसका मतलब यह हुआ है कि जो सामपरदायक्ता का पूरा सवाल है को जब मैं कहता हुआ है तो मैं राहिनीति के पेरोकार को लिसाद्य वाजपा है लेकिन इस वाजपा जिवर्च ने पूरे राहिनीतिक जो वर्ग है उसको अपनी लपेट में ले लिया राहिनीतिक वर्ग में अब इतनी क्षमता नहीं है कि वो कोई ऐसा सित्वांत गड़े जो ये कहें कि हिंदु धर्म की इजट करते हुए भी मैं ये कह सकता हूं कि ये हिंदु धर्म है ये कहने कि किसी में भी जुब्रत नहीं है इसका मतलब ये कि आपके जो इलेक्टूरल कंसिडरेशन हैं आपके जुनावी पाइजर और मुसान की नोच है उसी सोच से आपकी परिबात करते हैं और दुर्भात की ये है कि हम जिसे पढ़ने लिखने वाले प्रिमों का बड़ा सप्पा भी इसी तरह से आम कर रहा है जैसे कि कॉंग्रेस उसकी निता है और राहुल गांधी को आप कुछ नहीं कह सकते हैं आपको अगर रेंदर मोधी को बुरा कहना है यह एक इतना बड़ा चीज बनके उघर कर सामने आई है कि इसके जो जटिलताएं हैं इसकड़ी में जाता है कि अगर मुसलिम्स को बैकवर्ड के तौर पर दिखा जाए मुसलिम्स एस बैकवर्ड देखा जाए और हम उसे मानते हैं तो उनके लिए सोशल जेस्टिस का स्को अबर जिखिन के मॉडल में मिलता है अनसारी के मॉडल में अनवर जिकन के मॉडल में जादा स्कोप है सोशल जेस्टिस का आपके मैं तुम मत अम्हार तुम्स इवी यह इस चार लोग और यह चार लोग एक दूसरे से बाग कर दा दा है कि इन चारों की जुराजनीती है अन्हा से रिवन दा उसकी राहिनीती का सोरूप एक बाग दूसरे बात यह कि हमेशा राहिनीती है उसका एक बड़ा मुहावरा होता है जो तो यह आपकी तमाम बातचीत को पठाविक दाविक दाना जैसे कि सन पचास की पचास से साथ ली कि समाजवादी धंका समाज एक बड़ा मुहावरा था तो हर एक राहनेती कर दो तो इसको रिस्पॉंड करना था अपने आपको समाजवादी कहला है तो जलसंग की समाजवादी अपने आपको समाजवादी था समाजवादी था समाजवादी था समाजवादी था समाजवा सब्सक्राइब करें तक आते हैं अब हमारे कामने कि नया मुहावरा राइंटी का आगया सेकुलर बाद करने लगी यहां तक कि बीजेपी ने भी कहना शुरू कर दिया कि सब्सक्राइब करें तो हर फोई सब्सक्राइब करें तो यह जवान हुआ तो यह वाला जो विमर्श था यह नहीं पड़िवाचा को हमें दिया वो था कि कौन शामिल है कौन शामिल नहीं और शामिल नहीं मुस्मान शामिल नहीं और फिर क्या हुआ इसलिए मैं शुरू में भी यह कहा कि कि 2011 के अंदर राष्ट्रवाद एक नया मुहावरा बन कर आया है तो इसलिए हर कोई राष्ट्रवाद हर कोई अपना जो है राष्ट्रवाद करने के चक्तर में लगा हुआ अब जो सवाल है उसका क्रक्स यह है कि मुसल्मानों को पिछला कहा जाता है मेरा जो काम है वो यह है कि तो इसे प्छे पर के विमर्श की राजिन देखे हमेशा आच्छा रिसक्षिती वारा जाता है तो यह बताए कि मैं कितना क्या है मैं केutan मिमर्श की राजिती का धहन करने वादा ऑन मैं यह नहीं जानता और मैंने और मैरी क्रउज्र दिश्ब् approach मैंश की नंहीं है मु करें मेरी जिमादारी यह है जो पिछलेपन की राइनीती है खेली कैसे जाती है कि फिराड़ी कौन-कौन है और इसका आसर क्या है प्रफेसर अंतिम प्रशन अगर इस पुरे के पुरे इंटर्व्यू का रखा जाए जो कि पुरे किताब लिखने के दौरान की आपके मन में ब बहुत जादा एग्रेसिव पोलराइजेशन के तौर से गुजर रहा है और शायद इससे भी जादा आगे जाकर गुजरेगा तो मुस्लिम्स का इस इंडियन डेमोक्रिसी में क्या गोल रहेगा क्या वो लीड करेंगे क्या हम उन्हें और जादा अच्छे से देखेंगे क् यह जादाता है कि मौल सहमती भी है जैसे एंटी हिंदुगा गुजर गुज जैसे कुछ फॉर्म में ही हो रहे हैं इस सब चीजों के इकलब तो क्या रहेगी आगे की रण्मी की अगर आप आप अपनी समझ से बताना चाहेंगे तो आप क्या बताएंगे तो आपका इसमें मॊने कहा है कि कि पूरे जेहन कैता है बार्टे समझ रहें तो मात जात हाथ कि आठ miris समाज जो हो भूत हका मिग। वाँ संसे मैनी द्हें संसे और सोस्कृती जो है और जो अब में आप कैसे बात क्या तो आज कि दो आज का मैन वो यह है यह नितांत रिक्तिवादी संतुती हो जो जिनको केवल और केवल अपने आपसे मत्तव है और इसलिए नैतिक पतल है समाज़ी तो मैंने एक लिखा था कि जिसको आईडिया उफ पीपल कहा जाता है जन का विचार जो जन है वो बहुत शरीव बोला सीधा नहीं है वो जन नहा तो इसलिए हर एक इसतर पर एक जो शक्री संदस्टना है वो हर एक इसतर पर स्थाफर अब हम यह उम्मीद करें कि नेता खराब होते हैं लोग बड़ अच्छे होते मैं इस बात को मानम हो जो जन का विचार है वो जनका विचार स्वाज बना रहा है और वो जनके तीन अगर वैवस्था के अंदर कुछ नियम ठीक हो जाएंगे तो आम आदमी ठीक हो जाएंगे यह के जरिवाल जी हमें अक्सर बताते हैं अरे भाई मुझे मिजुरिटी में चुना है हाला कि चुना केवल सेदिस को ठीक है और टेक्स्पेर यह कॉर्पूरेट से आई है बाद कि अगर आप तो वाकताई में टेख्सपेर देखना है वहां कर देता है तो किसान सबस्यादा देता है तो किसान का जो तर है उसके लिए क्या तरा है तो हम क्या है यह अपने-पने धड़ों में बैठे हुए हैं और समाज के पतन से इसलिए कोई चीज अमारे आएं नहीं इस इस परिपेक्ष में मुसल्मान को गरम रखतर सोच चाहिए तो भारती राजनी की या भारती लोकंत्र का भविश्य क्या हो क्या नहीं हो भारती लोकंत्र केवल और केवल इससे जुड़ा हो इसे हम साथ में रहने की भावना का नाम है और वो मुझे लगता है कि अभी बची हुई है साथ में रहने की लोक बिविदताओं के साथ रहना चाहते हैं मैं अभी हमारा एक सर्वे हुआ है इसमें बात साफ आई है एक प्यू का सर्वे जो के इंटरनेशनल 30,000 लोंकर से बात इसका मतर अगार कि लोगता तौ रहने वाला वी जो समय हो discussions साट में रहने के लिए कि आपने आपने वाले मवस्चे की जैसे आपने आने वाले मवशके के लिए ऑन कि वह सौ क्रोड हं न हो happen तो उसके उपर दिल कियों नहीं दुखता हमेशा उन्हीं मंदिरों का नाम क्यों लिया जाता है उन्हीं मंदिरों का क्या जो देरों लाखों मंदिर इतिहां से इस देश में इधर-उदर आहम ही पड़े हुए तो इसमें मुसल्मानों का रॉष भार्टी नंशाद है जो वह भताता है कि समाज लोक्तानतिक बैवस था इसकी जिम्मादारी जो है हर एक पार्टी शान है तो वो पॉलिटिकल क्लास अपने इंट्रेस्ट के साथ अपने हिकों के साथ आरत के मुसल्मानों को कैसे देखेगी वरुशे में तो इसलिए मैं इसको कंश्यूट यह करूगा कि एक तो समाजिक पतन है उस समाजिक पतन को लेकर हम कितने चिंतित हैं म आप के हाँ बिखरी हो कोवेट की यूपी में ठीक है और उस पर जो रोना रोने वाले लोग हो एक तो है चुपी जुशी ने तो चुप रहेगा उसके हम अलचना करेंगे करेंगे लेकिन जो बहुत समेधनशील लोग है वो उसके पांच दिन बाद अलग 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 कि व कि जो लोग यह कह रहे थे कि जो लोग बलायन कर रहे हैं मजदूर उनके ओपर हमें रोना चाहिए और लोगों के पास में खाना नहीं है वही लोग बिर्यानी की नई नई डिशिस बनाकर सुशल मीडिया पर शेयर कर रहे थे तो इसका मतलब फिर यह हुआ कि आप रहेंगे लेकिन एक समाज की तौर पर हमारा पतन हो जाएगा और उसका जो फायता है वो यह होगा प्री एंट्रेयर इलेक्शन जरूर होते रहेंगे इसी तरह की सरकार आती रहेंगी तो बीजेपी की हो या किसी और पार्टे की हो अब देखना यह है कि इसमें जो छोटे देखर तक है मैंने कहा मुसम्मान एक तो है है लग बड़कि की तौन मखलबर परेंगे कि हुआ रहना है यहाँ सबसे बड़ा सवाल मेरी नहीं है मेरी भूख है पर अlight प्रोफेसर बहुत बहुत थैंक यू हमें वक्त देने के लिए हम उमीद करते हैं कि आपकी अगली किताब आजाद मसल्मान जब आए तो उस पर भी हम बात करें और उस पर भी विमर्श का केंट साफिट करने की बात करें इससे पहले कि इंटर्व्यू हम खतम करें और प्रोफेसर हिलाल अमजी के साथ हम अपता कारवा यही रोकें इससे पहले हम मैं कुछ बातें दो बातें इंगित कर देना चाहता हूं कि क्यों ये किताब पढ़ना आप लोगों के लिए जरूरी हो सकता है मेरे लिए एक विश्वर्ष के लड़के के लिए क्यों ये किताब पढ़ना जरूरी है क्योंकि हम जिस संस्कृति और जिस तरह के समाज में पल रहे हैं वहां बार बार बताया जाता है कि तुम अपने धर्म को मानो अपनी संस्क्रिति को मानों कि तुम से जादा मुस्लमान पूजा पाट कर रहे हैं तुम से जादा वो अपनी धार्मिक करीटियों को निभा रहे हैं। तब 2015 में CSDS का सर्वे आता है जिसमें सर अभियाब वर्तमान में एसेस्पेंट प्रॉफेसर उस इंस्टिटियूट के लिए और वो पताता है कि मुस्लिम से ज़्यादा तो सिख और क्रिस्चन से रिलीजियस हैं और रिलीजियस माइंडेड हैं और वो रिलीजियस इन सब बातों के साथ हम चाते हैं कि प्रॉफेसर की तीनों किताबे पढ़ी जाएं लेकिन सबसे ज़्यादा अगर पढ़ी जाएं ये बहुत किसी इतिहास कारे राजलीतिक विश्टेशन के साथ नाइंसाफी होती है कि कोई दूसरा लेक्ती कहें कि इनकी यह वाली अच्छी लगी है और सर एक और बार थैंक यू इस बात के लिए कि आपका हिस्ट्री मेरे भी जामा मस्जीद एज लिविंग हेरिटेज का आर्टिकल है उसे भी हमने पढ़ा है और उसे पढ़कर हम एंचांटेड रहे हैं और बहुत डिलाइटेड रहे हैं थैंक यू सर भार बार थैन्न वाद हमें समय देने के लिए थैंक यू सर बार थैंक यू सर जागा है